हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं INCCS channel.
Hello guys, welcome to INCCS Academy of Chinese Language. तो आज हम जिस टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं वो बेसिकली है how to introduce yourself in Chinese, मतलब आपको अपना परिचय Chinese में कैसे देना है। So let's start now. So introduction को हम Chinese में कैसे बोलते हैं? सो Introduction का Chinese में हम लोग चिए शाओ, चिए शाओ, जैसे कि इसमें फिनिन भी लिखा हुआ है और Chinese कैरेक्टर भी लिखा हुआ है, चिए शाओ। सो कैसे बोलेंगे? चिए शाओ। चिए शाओ मींस इंट्रोडक्शंस। ओके, अब हम देखते हैं complete sentence, how to introduce yourself. हम एक एक वर्ड को देखेंगे। रू ह चिए शाओ नी स ची। सो रू ह is how, चिए शाओ Introduction और इंट्रोड्यूस, नी मींस you, स ची is your self, सो नी स ची is yourself. So complete कैसे बोलेंगे? रू ह नी चिए साओ नी स ची, रू ह चिए साओ नी स ची, रू ह चिए साओ नी स ची। How to introduce yourself. अब हम देखते हैं स ची। स ची is self. स ची कंप्लीट सेल्फ का जो मीनिंग है Chinese में वो है स ची। अब हम योरसेल्फ बोलते हैं तो नी स ची बोलते हैं, राइट। यहाँ पे स चिए साओ, it means self introduction. स चिए साओ ये इसलिए कि वो जो साउंड है स ची और चिए साओ दोनों मैच करेंगे तो कैसा होगा? स ची चिए साओ। तो शॉर्ट फॉर्म क्या हो गया? स चिए साओ। सो self introduction स चिए साओ। Introduce myself, स वो चिए साओ। सो वो is actually I, सो स वो चिए साओ, इंट्रोड्यूस माईसेल्फ। अब हम देखते हैं नेक्स्ट Introduction में क्या क्या चीजें हम पढ़ते हैं। सो, एक वर्ड है कॉल्ड चियाओ। सो चियाओ in Chinese is called called, और ये जब आपका नाम जब पूछा जाता है Chinese में तब इसका यूज करते हैं। सो कंप्लीट सेंटेंस देखेंगे, what is your name called, मतलब what is your name. तो ये Chinese में हम बोलते हैं what is your name called.
English का मीनिंग ऐसा आता है, बट एग्जैक्ट मीनिंग है what is your name. नी चियाओ शम्मा मिंग्स। सो नी is you, चियाओ is actually called, शम्मा is what, मिंग्स is name. सो नी चियाओ शम्मा मिंग्स। अगर आप Chinese से बात करेंगे, अगर आपसे कोई नाम पूछता है Chinese में, तो वो पूछेंगे नी चियाओ शम्मा मिंग्स। सो नी चियाओ शम्मा मिंग्स, what is your name, आपका नाम क्या है। नेम इन Chinese मिंग्स, मिंग्स। So what is your name, जैसे कि हमने देख लिया। अब हम एक दूसरे तरीके से भी पूछ सकते हैं, your name, what is your name. So नी the मिंग्स, सो नी is you, the is possessive, so your name नी द मिंग्स शी शम्मा, शी is is, नी द मिंग्स शी शम्मा। तो नाम को हम दो तरीके से पूछ सकते हैं, what is your name called, नी चियाओ शम्मा मिंग्स, और एक दूसरे तरीके से नी द मिंग्स शी शम्मा, राइट। ओके, नेक्स्ट देखते हैं वदा, वदा, सो माई एंड माइन, वदा, your, सो नी द, सो द पोसेसिव केस है, हम प्रोनाउन के साथ यूज करते हैं। सो वदा इज वदा is mine. So my name is Deepak. जैसा क्वेश्चन था नी द मीन्स शी शम्मा, what is your name, और नी चियाओ शम्मा मीन्स, ये दोनों का हम आंसर कैसे देंगे, वदा मीन्स my name, वदा मीन्स शी दीपक। अगर आपका नाम दीपक है तो वदा मीन्स शी दीपक। एक तरीके से हमने आंसर दिया वदा मीन्स शी दीपक। क्वेश्चन क्या होगा, नी द मीन्स शी शम्मा, सो आंसर वदा मीन्स शी दीपक। सिमिलरली हम देखते हैं फिर से वदा मीन्स, सो नी चियाओ शम्मा मीन्स, सो व चियाओ दीपक। आप दो तरीके से अब अपना नाम Chinese में बोल सकते हैं, वदा मीन्स शी दीपक और व चियाओ दीपक, और I am दीपक, व शी दीपक। नेक्स्ट देखते हैं वेयर। वेयर को Chinese में बोलते हैं नाली और नार। There are two words, दोनों Chinese में हम बोलते हैं, दोनों का अलग अलग एप्लीकेशन है। वेयर, ना, ली और नार। So where do you live और वेयर do you stay. नी चू चाय, नी चू चाय नाली और नी चू चाय नार, राइट। सो नी is you, चू is to stay, चाय is preposition, in at on जहां पे हम लगाते हैं, नाली वेयर। सो नी चू चाय नाली, वेयर do you stay, आप कहाँ पे रहते हैं। नी चू चाय नार, वेयर do you stay, आप कहाँ पे रहते हैं। दोनों का मीनिंग सेम है। अब हम आंसर इसका देखते हैं। चू मीन्स लीव और स्टे। अगर आप कहीं पे रहते हैं, किसी सिटी में रहते हैं, तो आपको ये जनरली वर्ड यूज किया जाता है। So similarly I live in Mumbai. So इसका आंसर कैसा होगा? आई वो लिव चू प्रपोजिशन在 Mumbai मंगमाई। कितना सिंपल है, वह चू चाय मंगमाई। सिंपल, जैसा जैसा इंग्लिश में वर्ड आ रहा है वैसा ही Chinese में भी सेट कर देना है स्ट्रक्चर। वह चू चाय मंगमाई, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं चो। चो मीन्स टू do, do. चो, च एंड स का साउंड आता है। चो, चो means to do. So what do you do? नी चो सम्मा। सम्मा था व्हाट? चो is to do, नी is you. सो नी चो सम्मा, what do you do? और सिमिलर तरीके से हम पूछते हैं what type of work do you do? नी是做什么工作？你是做什么工作？工作的 what type of work？你是做什么工作的？Right. So next देखेंगे is am are. इसका हम कैसे एप्लीकेशन करते हैं?是 S H I, 是 means is am are. तो अगर हमको आंसर देना है I am Chinese student, 我我是中文学生，我是中文学生。So I am Chinese student, 我是中文学生。Similarly अगर हम बोलते हैं I am French student, 我是法文学生。Similarly आपका लैंग्वेज चेंज होता जाएगा, स्ट्रक्चर सेम रहेगा। नेक्स्ट वर्क। सो वर्क को Chinese में बोलते हैं 工作，工作 same 做 sound same 工作。I work in TCS. So what do you do? 你做什么？Right? What do you do? 你做什么？So answer, I work in TCS company. 我在我在 TCS 公司工作。我在 I in TCS 公司工作。So I work in TCS company. आप कहाँ पे काम करते हैं? So 我在 TCS 公司工作。Right. So this is about work. अगर हम कंप्लीट Introduction देखेंगे तो फर्स्ट हमने कॉल्ड चाओ नेम 名字 माई 我的学生 student. सो ये सारे इंट्रोडक्शंस में यूज होता है। सो आप कंप्लीट वीडियो को आप देखिए, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट सेशन में इसका नेक्स्ट वर्जन आएगा जिसमें कंप्लीट Introduction होगा। आप बस वीडियो देख के आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। So thank you so much.